कि एक गाउं में रात को एक चोर आया सब लोग ध्यान से सुनना रात को कौन आया सब सोरे थे एक अलसेशन कुता था उसने चोर को देखा वो फोंगना शुरू कर दिया एक ऐसा फोंगा फोंगा कि भौंगते भौंगते सारे कुते जाग गए और रात भर भौंगते रहे घरवाले भी आये लठ लेके आए बाहर और सब लाइट लगा के गुमने लगे देरे चौर भाग गया कौन भाग गया अरे कौन भौंगते रहे गे लेकिन कुछ समय के बाद घर वाले भी चले गे चला यार सो जाए ठंड की बात राथ की ठंड लेक रहे है चलो अब सब कुते भी सोगे सब कुते भी एक कुता नहीं सोया वो भौंगता ही रहा वो भौंगता ही रहा बोलो वो कौन सा कुथा था एह बोलो वो कौन सा कुथा था जो भॉंगता ही रहे गए बोलो ना बैच्चे नहीं तुम को सम sufique बैच्चे बोलो कौन सा यह गुता राट सुबेज चार वजे तक भॉंगता रहा अब भी में सुना, सोभी पांच बिजे तक भोकता रहा, बंद ने करता, वो कौन कुटा था, बोलो, हैं, कौन सा वाला, हैं, हाँ, उसका नाम टाइगरी था, लेकिन, कौन सा कुटा था वो, पहला कुटा, जिसने वाक्य में चौर को देखा, वो भोंगता ही रहेगा, बग सुनने वाले हलेलिया, बोलो, हलेलिया, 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 थाले बजाओ, लेकिन जिसने बाया, जिसने चक्खा, जिसने देखा, जिसने एशु को देखा, वो स्तूती करता ही रहेगा, सारे कुटे बंद करो, लेकिन हम भोंगते ही रहेंगे, हमने पाया, हमने छुआ, हमने देखा, हमने अनुभो किया, हम कैसे चुप रहेंगे, हलेलुया, बोल प्रभी एशु मसी के, यह सब कुते हैं, जिन्नोंने देखा है, जिन्होंने देखा कुछ देखा वो चुपने रहेगा बाकि तो यूज भीड में सब ताली बजावे लेकिन जिन्होंने निभोक किया वो कभी बंद नी करें बाकि सब सोगे तैगर नहीं सोया टैगर ने चोर को देखा सचाई को देखा कभी बंद नी करेगी स्थोती हालेलुया मेरा समदेश आपने समझ गया आप समझ लिया आपने मैं प्रभू का धनिवाद करता हूं कि पीछले दो तीन महीने अफ़ते मैं इधर गया पीपल वास एक संडे और इधर गांधी नगर कैपिटल अफ गुजरात मोधी साब के नस्दीक में पब्लिक मीटिंग स्टेडियम में पब्लिक मीटिंग की अविलिशन ने गाया हमने पूरुचिंग किया इंदी मैं और हमारे घरवाली महाराश्टर में गई और अभी हम दो आगे हमारे डौकरी अभी भी महाराश्टर ग जो भी आप कर सकते हैं इसे पार्गी साब ने बोला हमें भी स्राम करने का समय नहीं क्या मालूम प्रभू के पास जाने का कि घंडी लग जाए हमें जाना पड़े जब समय बाकी है हमारा खुदावन का काम हमें पूरा करना है हालेलुया आपकी प्रार्थन हमारे साथ रहत जा रहा हूँ उनने बोला आना पड़ेगा पड़े की मीटिंग है फिर्स टाइम सिटी हॉल हमने फिर्स टाइम ऑप बुक किया और सब को म्यूसिकल इवनिंग के नाम से पप्लिसिटी दिया साब इंतु आएंगे आपको यह आना पड़ेगा तो इतना हाट पेइन हुआ बुकार था और यहां मिसिस नहीं और वो मिनिस्ट्री में कहीं थी और आपको मालूम है जैसे यह बोलते हैं साब हम बहुत लोनलीनेस मालूम बढ़ता है कैमबस में बहुत लोग है लेकिन आपको मालूम है जब घरवाली साथ में नहीं है बहुत अकलीफ हो जाता है बाकि पुसका से गाड़ी में बैठा और जोरजबाय और हम दोनों निगलें यहां से निगल जब भी बीमारी में यहां से हम निगलते हैं यहां संजेपार के बाद ठीक हो जाते हैं और मिनिष्ट्री बढ़िया हो जती है और खुदा का काम हो जाता है हम सुख चंगाई मिलने का बाद मैं जाओंगी मुझे प्रमोशन मिलेगा तब खुदा को कुछ करके बेंदेंगे हमारी काम हो जाए हमारी मूग की मांगी हुई हमारी काम ना पूरी हो जाए तब खुदा के लिए कुछ करेंगे ऐसा सोचने वाला कभी कुछ ने कर सकेगा दुख में, संगर्ष में संग्राम में हम रहकर खुदा के लिए कुछ करने के लिए ठान लेंगे, आप कर भी लेंगे काम खुदा का, और आपके तकलीफ दूर भी हो जाएगे विजह ये शुक मिलेगी आप दुआ करें ये नेक्स संडे खुदा ने चाहा तो मैं इधर हूँगा उसके बाद सूरत के सारे CNA वाले मेतोडिस्ट वाले जितने वाले है पुरारे मिशन वाले मिलके क्रिस्मस के लिए टू डेज टू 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 पब्लिक मीटिंग कर रहे हैं मुझे बुलाया सेन्य का पादरी ने बुलाया वो नवापूर में आया उसको जोश आगे पादी साब को आर लास्ट यर भी मुझे बुलाया था क्रिस्मस पर बोलने के लिए आप दूआ करें कि मैं स्वस्त आने से पहले जोशिवरावन साब के गवाही पर मुझे एक आयत याद आया मैं डून रहा था वो कहा लिखा है मुझे मिल गई है ओवायत यश्या एक तालीस सब बच्चे बाइबल लावे सब बच्चे बच्चों का मा और बाप बच्चों को बाइबल दिला कर इदर बाइबल लेके इदर बेज़ो बच्छेंगे आपके बच्छे कब भी भी आपकर तकलिफ निंदेंगे ये इंडिया में टॉप बनेंगे आप बाइबल लेके मेरे पिज़ाज मुझे पीछे से चूंटी मारता था चर्च में पीछा हिसा पर तीन दिन तक वहां जलता था कि बाइबल लेके चर्च में निजाएं सब मारता था इसलिए बादरी मुश्किल से बन गया अब रवाई से लोग क्या बढ़ेगा मुझे बता लिए 41 बारह आयत पड़ी 41 बारह जो तुछ से लड़ते हैं उन्हें ढूंड़ने पर भी तुन पाएगा जो तुछ से युद्ध करते हैं वे नाशोकर मिट जाएंगे ये खुदा का लोगों का खुदा की जैसे बोला घुड़ने टेकर हमारी लड़ाई घुड़नों पर होती है कारगिल की लड़ाई संद बंदूक से होती है हमारी शैतान से जीवन की परेशाने से लड़ाई हम घुड़ने पर बोलते हैं अभी जोश्यो अजब केरणा चला गया एक बहुत महेंगा जाजम मुझे दिया बोले पारी साब आप इसी में दुआ करना और मेरे लिए भी कभी कभी दुआ करना वार फशलास मेरे घर वाली बोलती है आप तो एक बार दुआ तो करो मैं दुआ करता नहीं हूँ बोलते हैं अगर आपने वो चटाई में अगर पांच मिनट वाइडने के लिए आपने सोच लिया तो हमारा काम हो जाएगा वो खुदा आप बोलते ही सुनने लाइग इतना नजदीक रहने वाली देवता देव और कौन है हमारे खुदा से बोलते ही सोच मुझे कंडमिनिशन करके आया इस राल कंडमिनिशन में इतना टक कर हुआ इतना टक अंदर से बाहर से कृस्ती लोग अलग बंगराओंगे वो करेंगे यह करेंगे खतरनाक पोलिस वालों ने आखर दिन तक परमिशन नहीं दिया मैंने एक ही दिन सोचा खुदा मैं चटाई बिचा है मैंने बाबू बिनी सर्व भाइब को सब दो यूद थे मैंने परमिशन देने के लिए माना करोगे हम बंबई जाके परमिशन लाएंगे नहीं तो हम दिल जाके परमिशन लाएंगे लेकिन हमारा कन्विशन होगा आपको देना पड़ेगा मुश्किल से उन्होंने दिया लेकिन खुदावन का कला में लिखा है जो तुछ से लड़ते है उनको तुम ढूनते रहेंगे वो तुमको नहीं मिलेगा वहाँ से चला जाएगा फोर्टी जरमिया सोरी आईजिया फिफ्टी-फॉर लास्ट वर्स फिफ्टी-फॉर लास्ट वर्स सेवंटीन नो वेपन दर इस फॉर्मड एगंश्ट दी शाल प्रॉस्पर पढ़िये चितने हथियार तेरी हानी के लिए तेरी हानी के लिए रचाए जाता है उन में से कोई सफल न होगा उन में से एक भी हथियार काम्याब न होगा और चितने लोग मुटई होकर तुझ पर नालिश करें तुमें तुमारे खिलाफ शडिंद रचाकर जूटी जूटी इलजाम लगाकर जो लोग तुमारे खिलाफ मुकद में लड़ेंगे उन सभों से तु जीत जाएगा आगे यहवा के दासों का यहवा के पास्तरोंगा नहीं यहवा की आरात न करने वाले सब भगतोंगा यही भाग होगा यही भाग होगा यही भग्य होगा हाले लोग आगे और वे मेरे ही कारण धर्मी ठेरेंगे मैंने उनको धर्मी ठेराया उस कारण उनके लिए खुदावंद लड़ेगा और हमें जीत दिलाएगा जरमया 119 यह साल के year ending meditations के रूप में वर्शांत की के मनन के रूप में यह वचन मेरे हरदे में प्रभू ने दिया मैं आपके सामने बांट रहा हूं एरमया एक कवनीस पढ़िये and they shall fight against thee but say but they will not prevail against thee पढ़िये हिंदी में वे तुछ से लड़ेंगे तो सही बस बस एक मिलेट लड़ेंगे तो सही पड़ोसी लड़ेंगे वो लड़ेंगे बहुत लोग लड़ेंगे मैं हमेशा बोलता हूँ बाइबल परंतु में परंतु परंतु तुछ पर प्रबल न होंगे हालेलुया वे तुछ से लड़ेंगे जरूर कंपनी में लड़ेंगे फैक्टरी में लड़ेंगे बोर्ड में लड़ेंगे पड़ोसी में लड़ेंगे बीवी भी लड़ेंगी आदमें भी लड़ेगा परंदू, मैं मजा कर रहा हूँ, वो बात नहीं बोल रहा हूँ, परंदू, वो तरे खिलाफ प्रबल ना होगा, हालेलुया क्योंकि बचाने के लिए मैं तेरे साथ हूँ आमेन बोलिए मेरे साथ बोलिए वे मेरे से लड़ेंगे परन्तु वे मेरे खिलाफ प्रबल नहीं होंगे क्योंकि बचाने के लिए मेरा खुदावन मेरे साथ है हालिलूया मैं विवस्था विवरन से एक दो आयत आपको बोला चाहता मुझे आपको भी बहुत प्यारी लगती है ये शिया के पुस्तक जो साल के अंद में हम पढ़ते हैं भजन सहीता की पुस्तक और नंबर त्री पुराने नियम में से सबसे प्यारी पुस्तकों में से में भी वन नंबर तू और त्री एड़नों है विवस्था विवरन सब लो बोलो विवस्था विवरन मुशा इस पुस्तक में 40 years उनको मरुस्तल में से चलाने के लाने के बाद the greatest leader in history सबसे विपरीद परिश्थितितियों में में और पॉल एक बार 95 में वो मरुस्तल से थोड़ी देर एर कंडिशन टूरिश बस में गया हम बेरशेबा से कौन सा किया था एलाथ तक गय इतनी धूब इतनी धूब इतने चटान एक हरा पता नहीं मिलेगा एक रेती और मिटी नहीं मिलेगी चटानी चटान तो मैं बोल रहा था चाली दो साड़े तीन हजार साल पहले मुसा ने इस बुर बड़ाने वाली परजा को चाली साल यहां से कैसे निगाल के ले गया होगा परहापस दो ग्रेटेस्ट सिवल लीडर इन हिस्ट्री इतिहास का सबसे महान जो अगवा अगवो में से था मौसस और वो जब इस्राइल को ले गया और उसके आखरी दिन आ गया उनको मालूम है खुदा के भक्तों को मालूम है उनका टाइम आया कि नहीं आया है मैंने कई भक्तों को बोला देखा है सुना है वो बोलते हैं मेरी बेटी फालाना मदरास में उसको बुला कर लाओ उसको देने के वो पानी पिलाएगी तब ही मैं औरूँगा बेटी आती है बेटा तो बहुत कहीं घुमने जा रहा है वो चाई पिने गया होगा लिए बेटी आईगी और पानी बिलाएगी उसके बाद वो बुड़ा मरेगा ऐसा कही हिसा भक्तों को मालूब है पार्गी साब को मालूब है आज जाना ही नहीं था खुदा के आत्मा हमारे अंदर है पुराने नियम में पावित्रात्मा पीछे से बोलता था पीछे से की रास्ता इधर है इधर जाओ लेकिन खुदा का शुकर हो नया नियम में हमारे पास उससे बड़ी आशिशे पावित्रात्मा हमारे अंदर रहता है हमसे बोलता है तो भी हम कभी चले जाते उस वक्त भी पिता जैसे बालो को बर दया करता है हमारी उपर दया करता है वो जानता हम मिटी ही है और हमारे जीवन वो संभाल के हमको बचा लेता है खुदा का शुक्र मोसस in his last days he gives a review of all that the Lord has done during the last 40 years उनके जीवन के अंतुमे अंतुमे वो बोलता मैं आज मैं 120 साल का हो गया आगे 33 में 31 में बोलता somebody said maybe on his birthday 120 साल के उसके जनम दिन पर उसने ये ये आखरी अध्याय बोले great passage वेवस्ता विवरन टूटरो नॉमी आवरतन पुस्तगम Jesus Christ ने जितनी आयतें बोला मुझ से बोले repeat किया दोहर आया उसमें सबसे ज्यादा quotations वेवस्ता विवरन से बोला शायतान को वेवस्ता विवरन से बोला लिखा है तू अपने खुदा को परकना नहीं है लिखा है इनसान रोटी से जिन्दा नहीं रहेगा लिखा है जीसस के पास शायद उनके पास इपने इसका कोपी नहीं थी नासरत के सिनदोग में कभी कदार वो कोई किदाब मिलती थी पढ़ते थे पूरी ओल्ट टेस्टेमन उस वक्त बाइंडिंग करके एक साथ नहीं थी पास वाले उधर के सके сिरिया से बाइंड विरन की रोल वहां नासरत में आता यहां से वहां यश्य बेषता वहां से बाइंचा करते थे और जीसस बालक प्रती दिन उसके रीती की अनुसार वो नासरत में मंदर में गया लिखा उसके रीती थी, he had custom it was his habit to go to the house of God on the Lord's day उसकी मा मर्यम जब उसको हाथ में लेकर उसको पुरानी पुरानी गीद सुनाती थी लोरियां गागा कर सुनाती थी उसको सुनाती थी शायद मर्यम ने उनको इस शब्द बोले हुंगे न जाने कि ऐसे जीसस के सबसे अधीक मुझे निगले हुए अधिक से अधिक निगले हुए आयते वचन वेवस्ता विवरंट से लिए हमारे लिए बड़ी पियारी पुस्तक न्यू टेस्टेमन में 80 बार, 80 टाइमस इस वेवस्ता विवरंट से कोटेशन साया है अन्य लोगों भी कोट करते है पॉल भी, दूसरे लोगों भी 80 बार यो टेस्टमेन में इस पुस्तक में इस वर्षिक के अंत में बहुत कुछ मनन करने के लिए आयते हैं उसमें से एक पॉइंट एक इंपोर्टन बात में आपको सिंपल बात बोलना चाहता हूँ इसराइलियों को वो छाए छे बार बोलता है तुम भूलना मत तुम भूल मत जाना फर्गेट नॉट मैं इस पुस्तक से एक इंपोर्टन बात बोलकर ये फर्गेट नॉट के चे आयत जल्दे पढ़के हम आगे आराथना को बढ़ाएंगे उसके चार अधियाए नवस्ता चार अधियाए में वाई दिस बुक इस इंपोर्टन वाई वी शूड रीड इस बुक चार का उसके साथ आयत पढ़ी देखो कौन ऐसी बड़ी जाती है जिसका देशा के समान दूसरी और कौन सी कौम इतनी महान है एक ग्रेट नेशन बोलो एक ग्रेट नेशन एक बड़ी जाती क्यों जाती बड़ी हो गई उसके आठायत पढ़ी फिर कौन ऐसी बड़ी जाती है जिसके पास ऐसी धर्म में विधी और नियम हो आप संसार के अनिये ग्रंधों को दार्मिक ग्रंधों को पड़े कुछ अच्छी बाते है कुछ आस्यास पद बातें भी है कुंदी के कान से कोई पैदा हो गया किसी के टांग से कोई पैदा हो गया मैं आलोचना नहीं कर रहा हूँ लेकिन compare your book this book in your hands grace बैसल जांसे बारट नहीं है ए्डार शास्त्र बैीबल सिनन साथ Manuel ड़िए भराक को फिलाज़ाण day फिलाज़ाविय में के लिए इंडिया के लिए कोई कमी नहीं है फिलाज़ाओं पाइदा होते हैं पिलासफिर इंडिया नीक भी फिलाज़ाद तुसे बात करता हुख विता बोलता है शेयर चाहर बोलता है हंध्या कर हार आत्मी दार्शन है दार्शन philosophies only explain the world in a different way a new philosophy tries to explain the world in a new way but the problem is redeeming this world and Jesus only can redeem the world philosophy is dunya yes and sarka बारे में वरनं करता व्याख्या करने की कोशश करता लेकिन Bible ये संसार का व्याख्या नहीं है इन संसार के उद्धार चुटकाले की पुस्तक Bible है there is no philosophy this is the book of redemption of salvation of the whole world so great a nation because they have great ordinances I say Praman I say Vyabastha British logo ने भारत को Lord Macaulay Macaulay ne Indian Penal Code अभी भी पोलिस रंडा वारते पर बोलते 300 420 420 किसने मनाया 320 किसने मनाया Lord Macaulay British आत्मी ने बनाया 303 बंदर अंदर 303 के अधारा तुमारा धारा बनाया British लोगों ने अभी उगानी देते प्रिटिश वालों कोई बात नहीं ब्रिटन से अमेरिका को कानून मिला अंबत कर इंग्लेंड में जाके पढ़के आए गान्दी जी इंग्लेंड में पढ़के आए बाइबल पढ़के आए और मुसा का नियम से देखो ओन ऐसी बड़ी जाती है जिसका देवता उसके ऐसे समीप रहता हो उसकी देवता ऐसी कौन से जाती है बता हो जिसकी देवता इतनी समीप रहता हो जैसा हमारा परमेशर यहुआ जैसा हमारा परमेशर यहुआ हलेलुया वाट ए ग्रेट गोड इतना महान देवता और कौन है नमबर टू इतने बड़ी महान विवस्ता और कहा है नमबर तीन इतनी बड़ी जाती इतनी महान कौम कौन सी है जिनका इतना महान खुदा हो जिनके पास इतनी महान पुस्तक हो इसलिए हम महान लोग है Alleluia हम महां इसलिए नहीं कि हमारे मामा गोडे पर चलते थे हम महां इसलिए हमरे खुदा महान है हमारे कितब महान है इसलिए हमारे समाज हाप और हम हमारे कौम महान है we are great because we have a great God who hears very closely what you are going to say and we have a great law we have a great book यह है वबस्ता विरन इसमें से नमबर वन पंदरा ध्याए पंदरा ध्याए उसके पंदरा आयत पढ़िये 15-15 forget not what you were before आप पहले कौन थे यह बात ना भूलना वबस्ता में से और इस बात को समर्ण रखना कि तू भी मिस्र देश में दास था और तेरे परमेशर यह हुआ ने बस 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 16-12 16-12 16-12 और समर्ण रखना कि तू भी मिस्र में दास था नमबर वन forget not who you were आप कौन थे कभी नवब एक मन्त मैंने बे स्कूल में प्राइमर स्कूल में एक कहानी स्पचो नमबर टू सेकंड कहानी सुनो एक कहानी सिखा एक भीकारी था जो महल में गया और राजाने कुछ सवाल पूछा मंद्रियों से मंद्री नहीं बोल सके वो भीकारी बाहर खड़ा हुआ उतर देता रहा वो भीकारी समझधार था भीकारी को अंदर आने के लिए बोला राजाने भीकारी अंदर आया उसको राजाने कुछ सवाल पूछा बढ़िया जवाब दे दिया और उसको राजाने मंद्री बना दिया सब मंद्रियों में बड़ा उसको अरजुन शिंग बना दिया बड़ा मंद्री बना दिया अब ये बड़े मंद्री इस भीकारी को बनाने से पुराने मंद्री सब नाराज हो गए और कौन सी बुराई इसकी कमी निकाले इसकी बुराई करने के लिए घुमते थे और एक दिन दूसरे मंद्री ने देखा ये मंद्री सहाब सुबा नो बजे राजा के सामने ओफिस में जाने से पहले एक चोटे से कमरे में एक चोटा सा बॉक्स रूम में जाता है गुटनेट देखे कुछ करता है एक पुरानी काली पेटी पत्रे के पेटी के सामने जुटता है और फुराता है इन्होंने सोचा ये कोई जादू कर रहा है राजा के खिलाफ राजा महराज बंद्रों ने बोला आप उने इसको मंद्री बना दिया और आपके बढ़िया से अवा करता है आपको मालूम है ये खतरनाग जादू कर है क्यों क्या बात हो गया साहब ये हर सुबा आपके पास आने से पहले पांच मिनिट के लिए एक छोटे कमरे में गुश कर गुटना टेके एक पुराना सड़ा हूँ वी पेटी के सामने जुगता है और आके जादू करके आपको आता है इसलिए आपके सामने लाओ इसको पेटी को लाओ मंदरी को लाओ ओ लाया मंदरी को बुचा तो क्या कर रहा है जादू सरजाद दूनी मैं पीकारी था आपके सामने आता था जाता था impacto मालूम है वो पुरानी पेटी ये इसमें जो मेरे पुराने गंदे कपड़े जो मैं पहन के भीग मांगा करता था वो इसी में रखा हुआ है हर सुबा आपके पास आने से पहले ये खोल के देखता हूँ और प्रभू को धन्यवाद करता हूँ प्रभू इस गुरे से मुझे उठाया इस चितड़ों से मुझे उठाया में डेली घंद ना करूँ इसलिए मेरे इपुरानी चितड़ों को पेटी को याद करते आपके बाद उसको और प्रमोशन दे दिया हम कौन थे अभी तो फटपट है फटपटी है लेकिन फटपट पटने से पहले साइकल भी नहीं थी मेरे पास मत भूलना हम कौन थे नबर टू forget not what God has promised चार अधिया है इसी चार का थेईस पढ़िये चार का थेईस मुसा की the greatest diplomat the greatest ruler in history का advice नबर टू चार का थेईस बच्चों को next Sunday school में पूछना पाससाब ने कितना point बोला जो बैच्चे बोले मुझे बोला उनको इनाम देंगे चार का थेईस इसलिए अपने विश्य में तुम साउधान रहो कहीं ऐसा नहो कि तुम उस वाचा को भूल कर बस उस वाचा को मत भूल don't forget the covenant बोलो don't forget the covenant of your God तेरे खुदा की वाचा को मत भूल प्किसमा लिया था आपने वाचा किया था कुछ भी हो जाए जान भी जाए ये शुके लिए खड़ा रहूंगा मृत्यु परियंत मैं तेरे लिए रहूंगा वाचा किया था खुदा ने आपको वाचा किया था मैं आखर तक तुझे ना छोड़ूंगा मैं संभालूंगा और मा की तरह तुझे लिये फिरूंगा और तुमारे बाल सफेथ होने तक तुमको संभालूंगा तुना खुदा ने हमसे वाचा किया हर प्रभवोज में आप उस वाचा को दोराते खुदावन नया निवाचा का मैं भागीदार हो मैं उसको मानूंगी मानूंगा don't forget. When you are alone, when you are only in with your friends when the whole world is all merry making and jolly and no believer is around कोई पाधरि सहाभी वहान नहीं अरिया लिडर नहीं है you are free with your friends don't forget you are a covenant person आप एक वाचा का बिक्ती है एक वाचा की बेटी है वाचा का पुरुष है तुम्हारे खुदा की वाचा को मत भूल नमबर त्री मेरे पास टाइम ने एक एक पॉइंट पर रुकना था मुझे नमबर त्री खुदा ने अपनी विवस्ता से जो आपको सीखा है सिखलाया है इतने सालों में डॉन्ट फर्गेट वाट वस टॉट टु यू जो आपको पढ़ाया गया चार अधिया में साथ आएथ बढ़िए चार का साथ देखो कौन ऐसी बढ़ी चाहती है जिसका देवता उसके ऐसे समीप रहता हो जैसा हमारा परमेशर यहुआ जब कि हम उसको पुकारते हैं पिर कौन ऐसी बढ़ी जाती है जिसके पास ऐसी धर्मे विधी और नियम हों यह विधी और नियम जिनके किसके पास है हम तो पढ़ते तो हैं नहीं तीन बाइबल हैं इंगलिश में हिंदी में मलयाड़ में अम्प्लिपाइट सब एक खोलते हैं नहीं वो बात अलग है अगर किनके पास है इसी किदावें हैं जैसी कि यह सारी विवस्ता जिसे मैं आज तुमारे सामने रखता है जो आज तुमारे सामने मूसा रखता है सुन लो यह अत्यान तावशक है कि तुम अपने विशे में सचेत रहो और अपने मन की बड़ी चोकसी करो कहीं ऐसा नहो कि जो जो बाते हैं तुमने अपनी आँखों से देखी है उनको भूल जाओ खुदा की महान विवस्ता से जो कुछ आपने पाई है जो आपने डिसकावर किया है खुदा ने आपको सिखलाया उनको कभी मत भूलना समय नहीं है उसके साथ में चार के साथ में लिखा है अपने बच्चों के बच्चों आगे पढ़िए बरदर नो के नो पढ़िए but teach them to thy sons and thy sons sons पढ़िये नो के आखरी बच्चन तू इन बच्चनों को जो तू ने सीखा है अपने बच्चों को और बच्चों के बच्चों को मेरा बेटा जोनाथन और मेरी बड़ी बड़ी जोएन मैं उनको सिखाऊंगा उनके बाप को सिखाया था उनकी माँ को सिखाया और मेरे बच्चों को डंडा मार मार के सिखाया अभी उनके बच्चों को भी सिखाऊंगा और जोवन की बेटी को उसकी माँ सिखाऊंगी मेरा जरूरत नहीं है तुम तुमारे बच्चों को बोलो तुम्हारे बच्छों गो अर बच्छों को बच्छों को IT कि आहला शाल। PhD करना PhD पच्छी कुछ भी नहीं है PhD मैंने PhD क्या इकमर्णst गर्नमन को पैसे सग्छ पापा पुछो पेच्छी बोला पापा चटनी भी नहीं है ये तो एक सर्फ Finisar बोल रहे हैं पपा आइसा मत बोले मैंने इंगलेंट से किया है एक चिशेर अपन जानते हैं क्या पीछडी है तू फिनी और तुम लोगें पीछडी अचिह है तुमारी मम्मीने पपा ने सिखाया ना ये बड़ा पीछडी है ये बड़ा पीछडी है मत भूलना ID मारा भूल जाओ इट भूल जाओ यह बनी इस भूलना मत don't forget what you are I have been taught तुमारे बच्चों को भच्चों को टाइम नहीं पाइर साफ टाइम नहीं टाइम नहीं टाइम नहीं इसलो टाइम नहीं टाइम नहीं क्यों हमारा बच्चा मानता नहीं है अब नहीं मानेगा जब वो मानता था ऑपने उनको से लाए नहीं है अब जिना Twelve बड़ा भाई भी आये नहीं मानेगा वह अभी मानेगा मानता है कि कह नहीं मानता है फिर उसके बड़े अजेगर अमन गो sneeze वेसं करहते है वाइबल झाय है चला गया मैंतिसा बंगरो टाइम चला गया 32 का साथ 327 मुसा बोल रहा है 327 प्राचिन काल के दुनों को समर्ण करो सुनो पीड़ी पीड़ी के वर्षों को विचारो याद करो अपने बाप से पूछो अपने पापा से पूछो और वो तुमको बताएगा बेटा अपने व्रद लोगों से प्रश्न करो अपने व्रद लोगों से नय लों को बोलेगा वो क्रिकट कमेंटरी बोलेगा लेकिन व्रद लोगों से पूछो और वे तुछ से कह देंगे वो कहें थेंगे, बड़े-बड़े पुराचिन काल में गोदा ने क्या किया, साथ का उनिस में वही लिखा हुआ है, मैंने तुमारे लिए जो बड़े-बड़े काम किये, 719, the great temptation, बड़े-बड़े काम, तो जो खिया, outstretched time, मेरे भुजा के दुआरा, समय ने, बड़ी आयत है, मेरे हाथ बड़ाए हुए हाथ के दुआरा, जो मैंने बड़े-बड़े काम तुमारे लिए, science, तुमारे आंगों के सामने किया, साथ का उनिस, मत भूलना, जो बड़े-बड़े परिक्षा के काम, तुने अपनी आखों से देखे, और चिन्नों को, परगी साथ, आप ना भूलना, बचाया पर भूलना, मुझे कितना पर बचाया, science, चिन्नों को मत भूलना, और आगे, चिन्नों को, चिन्नों को, और जिस बलवंद हाथ, और बढ़ाई हुए भूजा के द्वारा, तेरा परमेशर यहुवा ने, तुझ को निकाल लाया, हालेलोहिया, मैं कभी कभी, मैं हिंदी में, मेरी आत्म का था लिखने के कोशिश कर रहा हूं, आप दूआ करना, इंगलीश मेलाणा में हैं, आप मैंसे कितने लोग यहां बच्चे बड़े हैं, आपके मम्मी पपा से सुना आपने, आप स्वेम जानते हैं, मेरे परमेशर ने, ज्यादा तो बड़े बड़ा काम तो मेरे लिखिया नहीं है, लेकिन थोड़े बहुत मेरे लिए, अद्धुद काम और चिन मेरे लिए संभव काम कई बार, मेरे परमेशर ने मेरे लिए किया, ऐसा जानने वाले अपने हाथ उठाके प्रभू को धनिवाद करो, मेरे बढ़ाए हुए भूजा के, बड़े बड़े चिन और चमदकार के द्वार तुमको निगाल के लाया, इतना 40 साल, 15 साल, 10 साल, जिंदा रखा, ओपरेशन तीयटर में, खतम होने वाली थी, जीवित रखा, तुम मद भूलना, वहां लिखाए, डॉन्ट फर्गेट, नमबर लाफ फाइव, एक चीज़ और मत भूलना, 9 का 7 पढ़िए, 9 का 7, 9, 7, इस बात को समरंड रखना, सुनना, इस बात को समरंड रखना, और कभी भी न भूलना, कभी भी न भूलना, कि जंगल में तुने, किस किस रिती से अपने परमेश्य यहवा को क्रोधित किया बस बस यह भी बद भूलना यह नहीं कि रेकॉर्ड सब क्लियर है गड़ बड़ किया था यहाद है आपको तीन संड़े चर्श में नहीं आया क्यों नहीं आया साइकल पंचर है और उसने पंचर साहब नहीं जाओंगी हाँ जाओंगी नहीं जाओ यू प्रोवोक्ट गॉड कपल अंटाइमस डॉट फरगेट यू लेर्न फ्रम यूर पास्ट मिस्टेक्स पुमा पुरानी गल्तियों तुर्टियों से सीखना मेरे जीवन में बहुत गल्तिया मैंने किये और मैं सोचता हूँ उनसे काफी सिक्षा मुझे मिली हम सब को मिली है तुमने कई बार पर नेशर को नाखुश किया क्रोधित किया मैंने तो भूल गया मैं तो भूल गया मैं समरन नहीं करूंगा कि तुम भूलना मत मैंने माफ किया था मैंने वापस ले लिया था मैंने तुमको अपना लिया था तुमने मुझे कई बार क्रोधित किया कई बार तुछ जीवन में सफल हुए उन असफलताओं के उपर सोचते सोचते दिराश हो ना वो नहीं है पर भी परमेशर के विश्वासियों किता को मत भूलना गलब विलाब की तीन में लिखा है हम नाश ना हो गए ये उसकी करूना महा करूना का फल है इनर बैठे हुए पाश्यसाब हम सब लोग नहीं बोर सकते हम लोग आत्मिक रहे हम बराबर दुआ करते थे सब बात में अच्छे थे नहीं थे कई बार हम फैल होए लास्ट ये शिक्स्थ इस दे लास्ट छे कर दस और जब तेरा परमेशर यहुआ तुझे उस देश में पहुँचा है जिसके विश्य में उसने इबराहिम, इसाक और याकुब नाम तेरे प्रूजों से तुझे देने की शपत खाई देखिए खुदा ने जो बोला है उस आशिश के देश में आपको खुदा पहुँचाएगा यूसफ बोले मैं रहू ना रहू मैरा खुदा जो कुछ तुमको बोलता था मैरा परमेश्वर वो तुमको एक दिन कनान देश में लेके ही जाएगा मेरी हड्डियों को भी तुम ले जाना उस वक्त वाइंगाड देना प्रेज लॉड गॉड विल फुल्फिल इस प्रमेश येट अन फुल्फिल्द येस उस वक्त और येस और जब तुछ को बड़े बड़े और अच्छे नगर जो तुने नहीं बनाए बड़े बड़े कर में रहते थे हम तो पंदार रोपे कामर में रहते थे जो अभी चार मंचिल में रहते थे ढ़े Knutky में रहेंगे छूका रोती खाते थे मखन लगाके बतर और बी ऑदगे काते और मटर भी काते अच्छे चीज खाएंगे हो और जो अन्हें भरें तुने किया नहीं मेड घरिद लिया और design हाँ तुमने कुवा खोदा नहीं है वैसे ही पानी मिल गया हमाने पीछे सरकार ने कुवा खोदा हमको फरीमनल लगा के दे दिया जरू में आगे जो तुने नहीं खोदे और दाग की बारियां और चलपाई के रक्ष लगाएंगे जो तुने नहीं लगाएंगे तुमको प्र तो यहवा को भूल जाए तुम आशिश के दाता को कभी न भूलना हालेलुया कई भर हम आशिशों के उपर गिंते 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 आशिशों को गिंते गिंते आशिश के दाता को भूल जाते है आज सुबह मैं आपको बताओं अभी आपने आज़िस कुछ नहीं पाया है गर आप वफादा रहेंगे आप डॉक्टर जो बोलेगा वो मानेगा आप ठीक रहेंगे टीचर जो बोलेगा वो मानेगा आप पास होंगे पास्टर लोग जो बोलेगा वो आप मानेंगे खुदा की सारी आज्सिश आपको मिल जाएगी क्या डॉक्टर ही ठीक बोलता है क्या डॉक्तर बोले है मुझ खूलो हाँ तांक उठाओ यो दोरों तांक उठाते पाशन साथ बोल ताली मुझाओ यहां की बात ही नहीं बोल रहा हूँ मैं हिंदुस्तान की बात बोल रहा हूँ तुम किसी की मत मानो खुदा के दासों का मानो ये खुदा के वचन जो बोलते हैं वो छोटा होगा नाटा होगा खुदा के दासों की मानो खुदा की प्रदिग्या पूरी हो जाएगी तक खुदा जवान तो सारी मोज कर मस्ती कर सब कुछ कर सुलीमान ने बहुत मस्ती किया लास्ट वर्ड बोलता है परंदू अपने सरजनहार को तो जवानी में मत भूलना और ये भी मत भूलना एक एक चीज़ का जवाब देना पड़ेगा हलेलुया अश्बा लास्टिंग है हम आश्षे बढ़ती है उस वक्त हमारी सबसे बड़ी आश्ष हमारा खुदा है हमारा सबसे बड़ी आश्ष हमारा परमेशर है आश्ष रहे या चली जाए हम परमेशर को न भूलेंगे हलेलूया इबराहीम तु मत डर मैं तुमारी ढाल और तेरा अत्यंद बड़ा प्रतीफल पैसा नहीं है तेरा अत्यंद बड़ा प्रतीफल मकान नहीं है तेरा अत्यंद बड़ा प्रतीफल वो क्वालिस गाड़ी नहीं है तेरा अत्यंद बड़ा प्रतीफल मैं हूँ मैं I am Thine Exceeding Great Reward जिनको खुदा मिल गया उनको चिरस्ताई आशिश मिल गया है जिनको परमी प्रभू मिल गया उनको सब कुछ मिल गया आईए खड़े होके हम प्रभू को धनिवा देंगे हालेलुया मेरे साथ बोलो नमबर वन बोलो नमबर वन आप पहले कौन थे यह मत भूलना नमबर टू परमेशुर की वायदा वाचा को मत भूलना नमबर त्रीन नमबर तीन जो कुछ आपको सिखाया हुआ है आउँ जिक्षा को न भूलना नमबर चार खुदा के बड़े बड़े चमतकार जो उसने आपके लिए किया है किया था उनको नहीं भूलना नमबर पांच कई बार परमेशुर को हमने क्रोधित किया था फुर भी प्रभू ने हमको छोड़ा नहीं है यह मत भूलना और सब कुछ भूल जाए सब आशिशों को भूल जाए परमेशुर को जिसने यह सब कुछ दिया है वो ले भी सकता है लेकिन परमेशुर को तुम कहीं भूलना जाए हालेलूईया प्रभु जी अब इस साल के अंध में एक वाचा करते हैं ओ सारी आशिशों से बढ़कर तु ही हमारा धन है तु ही हमारी मिरास है तु ही हमारा भाग है यह आशिश पचास साल सो साल में हम छोड़कर तेरे साथ आएंगे और तेरे साथ अनंद राज में सादा रहेंगे तु ही हमारा तिंद बड़ा प्रतिफल है हम नहीं भूलेंगे हम नहीं भूलेंगे नहीं भूलेंगे, हमारा चर्च में सुन्डे स्कूल से हमने सिखा, नहीं भूलेंगे, और आशिश हों गो, तुने दिया, कभी न भूलेंगे, ऐसा कोई भी काम हम न करेंगे हमारे जीवन में, जिससे लोग बोलेंगे, ओ, अपने प्रभू को भूल गया, ऐसा कभी न होने पाया हर एको इस साल के अंद में एक नई पवित्रता में जोश में आगए बढ़ा नए साल बड़ा कामी से बड़ी बड़ी आशिश तू देने जा रहा है हर एको जो बाकि आशिश रही गई एक एक आशिश दे उनके बच्छों को आशिश दे एशो के नाम से मांगते हैं औ कुछ हमने सुना वो हम पालन करेंगे आमेल God bless you खुदा के बचन के लिए पहले पर जाकर खुदा की बढ़ाई करो उसकी महिवा करो इतना महान खुदा इतनी महान व्यवस्ता इतने महान प्रजा इतनी बड़ी बड़ी प्रदिग्या God be praised इतनी महान व्यवस्ता